तो दोस्तों इंडिया में आपको Oppo A53 smartphone मिल जाएगा तेरह हज़ार रुपये की कीमत में और यहाँ पे आपको जो Realme Narzo 10 smartphone है वो मिल जाएगा बारह हज़ार रुपये की कीमत में। तो यहाँ पर Oppo A53 और Realme Narzo 10 smartphone के बीच में है एक हज़ार रुपये का अंतर। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो को आप लोगों को पूरा एंड तक देखना है, क्योंकि यहाँ पर मैं दूंगा Oppo A53 and Realme Narzo 10 smartphone के बीच में एक Detailed Comparison. साथ ही वीडियो के जो एंड में कंक्लूजन वाला पार्ट आएगा उसको आप लोग बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि वो एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पर आप लोग फाइनली फुल का डिस्कशन पा सकते हो, एक कंक्लूजन पा सकते हो कि आपको किस smartphone की तरफ जाना है एंड किस smartphone की तरफ नहीं, एंड किस लिए, किस बेसिस पे, किस रीज़न की वजह से जाना है। तो आइए गाइज आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं Detailed Comparison को। बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले के पार्ट से। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ओप्पो के A53 में। तो गाइज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी एक 6.5 इंचेस की एक डिस्प्ले, जो कि एक एच डी प्लस की डिस्प्ले है, I P S panel है और एक एल सी डी स्क्रीन है, जहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगी। बहुत ही स्मूथली आपका smartphone के एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे और साथ ही यहाँ पे आपको 89% से ज़्यादा की मिल जाएगी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। अब कहने की बात यह है कि जो डिस्प्ले है इसकी साइज़ तो अच्छी खासी है, लेकिन जो क्वालिटी है वो 720p की है। तो इसका मतलब आपको एक एच डी प्लस रेजोल्यूशन में आप सारे के सारे वीडियोस वगैरह को, गेम्स वगैरह को प्ले वगैरह कर सकते हो, स्ट्रीमिंग कर सकते हो। ये क्वालिटी इस डिस्प्ले के अंदर है। अगर बात किया जाए इसे Realme Narzo 10 smartphone के डिस्प्ले से, तो यहाँ पे आपको मिलती है 6.5 इंचेस की एक एच डी प्लस डिस्प्ले और ये भी एक एल सी डी स्क्रीन है, जहाँ पे आपको एक मिनी ड्रॉप नॉच देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे इंस्टॉल्ड होता है आपका सेल्फी कैमरा सेटअप। यहाँ जो प्रोटेक्शन है वो देखने को मिल जाएगी आपको कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 3 की, 89.8% की मिल जाएगी आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी। अब यहाँ पर जो स्क्रीन साइज है वो इक्वल है दोनों smartphone के, Realme Narzo 10 and Oppo A53 में। साथ ही साथ जो डिस्प्ले की जो स्क्रीन क्वालिटी है वो भी सेम है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो दोनों smartphone में एलसीडी स्क्रीन है, तो मेरे हिसाब से इन दोनों में कोई ज़्यादा कंपेरिजन नहीं है डिस्प्ले के पार्ट में, यानी डिस्प्ले कॉन्सेप्ट इन दोनों smartphone का सेम है। अब यहाँ पे अगर बात किया जाए कैमरा कंपेरिजन की, ओप्पो के A53 smartphone में मिलता है आपको एक 13 मेगापिक्सल का क्वाड ट्रिपल कैमरा सेटअप, जो आता है आपका 13 मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल के सेकेंडरी कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का आपको पता है लास्ट में होता है डेप्थ सेंसिंग के लिए। तो ये कुछ triple rear facing camera setup है ओप्पो के A53 smartphone में। अगर सामने की तरफ में बात किया जाए इसी कैमरा की, तो गाइस यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक 16 मेगापिक्सल का कैमरा, जो कि एक सेल्फी कैमरा है, एक पंच होल है और ये इन डिस्प्ले आपके टॉप लेफ्ट कॉर्नर में इंस्टॉल्ड होगा आपके स्क्रीन के सामने। तो ये तो बात हो गई कैमरे के कॉन्सेप्ट में ओप्पो के A53 smartphone में। अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ Realme Narzo 10 smartphone के कैमरा कॉन्सेप्ट से, तो गाइस यहाँ पे आपको मिलती है एक 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप, जो कि आता है 48 मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल के सेकेंडरी, एक हो, होता है आपका 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस के लिए एंड 2 मेगापिक्सल का मिलेगा आपको डेप्थ सेंसिंग के लिए एक quad rear facing camera setup इसी Realme Narzo 10 smartphone के रियर साइड में। अगर सामने की तरफ में बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 16 मेगापिक्सल की एक सेल्फी कैमरा सेटअप और आपको पता है ये एक डुओ ड्रॉप नॉच शेप या फिर हम लोग कहें तो मिनी ड्रॉप नॉच शेप में यहाँ पे आपको इसके अंदर इंस्टॉल्ड देखने को मिल जाएगी। अब कैमरा कॉन्सेप्ट को अगर हम लोग यहाँ पे क्लियर करते हैं डिफरेंशियस, तो सबसे पहली बात जो यहाँ पे क्वाड कैमरा सेटअप है यानी कि रियर कैमरा सेटअप है, सबसे पहली बात Realme Narzo 10 में चार कैमरास मिलते हैं पीछे की तरफ में, जबकि आपको ओप्पो के A53 में मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप। तो ऑब्वियसली सी यहाँ पे सबसे पहली मेन बात तो यही आ जाती है कि जो क्वाड कैमरा है ऑब्वियसली ट्रिपल कैमरा से बहुत ज़्यादा बेस्ट होता है, क्योंकि वहाँ पे आपको एक प्लस कैमरा का एक फ़ायदा ये होता है कि वहाँ पे आपको मिनी टेलीफोटो शूट लेंस मिल सकता है या फिर डेप्थ सेंसिंग के लिए आपको ज़्यादातर बुके वगैरह के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। साथ ही यहाँ पे एक चीज़ का और फायदा है कि यहाँ पे आपको प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का मिल रहा है Realme Narzo 10 में, जबकि वहाँ पे आपको 13 मेगापिक्सल का मिल रहा है ट्रिपल कैमरा। तो अपने आप में डिफरेंशिएट करने वाली बात है।
इसके अलावा अगर मैं बात करूँ सेल्फी कैमरा की तो सेल्फी कैमरा दोनों smartphone में सेम है तो यहाँ पर मैं कंपैरिजन नहीं करूँगा। लेकिन अगर मैं पूरा का पूरा कैमरा कॉन्सेप्ट को क्लियर करता हूँ Realme Narzo 10 and Oppo के A53 smartphone के बीच में तो यहाँ पर एक ऑब्वियस विनर जो है, वो है हमारा Realme Narzo 10 क्योंकि सेल्फी कैमरा दोनों smartphone में सेम है, लेकिन जो रियर कैमरा है यहाँ पर Realme Narzo 10 में एज कंपेयर टू Oppo के A53 से कहीं ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे गाइस अगर बात करेंगे बैटरी कंपेरिजन की तो Oppo के A53 में मिलता है आपको 5000 थाउज़ेंड मिली की बैटरी कैपेसिटी ऑब्वियसली जो नॉर्मल एवरेज smartphone में जितना होता है उसे कहीं ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पे आपको मिलता है एक 18 वॉट का चार्जिंग अडेप्टर जो कि ऑब्वियसली फास्ट है। यूएसबी टाइप सी की आपको मिल जाएगी कनेक्टिविटी तो जिसकी मदद से आप लोग बहुत ही बूस्ट में चार्ज कर सकते हो अपने इसी ओप्पो के A53 smartphone को। अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ Realme Narzo 10 smartphone के बैटरी से तो यहाँ पर भी आपको फाइव थाउज़ेंड मिली की बैटरी कैपेसिटी मिलेगी। तो यानी कि जितने ज़्यादा लंबे समय तक साथ निभाएगा ओप्पो का A53 उतने ही लंबे समय तक साथ निभाएगा Realme Narzo 10। बस यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेसर में कंपेरिजन होता है। अगर प्रोसेसर और ज़्यादा डिसेंट है, बैटरी मैनेजमेंट वाला है तो डेफिनेटली आपका जो ये बैटरी कैपेसिटी वाला जो चीज़ है, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा कमाल होता है। इसको चार्ज करने के लिए आपको वैसा ही चार्ज मिल जाएगा एटीन वॉट का चार्जिंग अडेप्टर और ये भी फास्ट है and USB type C connectivity है। तो मेरे हिसाब से बैटरी कॉन्सेप्ट यहाँ पर टाई अप होता है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ प्रोसेसर के कंपेरिजन में तो ओप्पो के A53 में मिलता है आपको क्वालकॉम की तरफ से आने वाला स्नैपड्रैगन 460 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर तो है ही है। इलेवन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे ये बेस्ड है। एड्रेनो सिक्स वन एट की जीपीयू मिल जाएगी। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो प्रोसेसर है, ये एक लेटेस्ट प्रोसेसर है, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी का एक लेटेस्ट प्रोसेसर आपको ओप्पो के A53 smartphone में देखने को मिल जाएगा। अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ Realme Narzo 10 smartphone के प्रोसेसर से, तो यहाँ पे आपको सबसे पहली बात तो एक मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलता है जो कि हीलियो जी एटी का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। ये भी ऑब्वियसली ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, जहाँ पे आपको 12 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी, टू गीगाहर्ट्ज़ की मिलेगी स्पीड, माली जी फिफ्टी टू की यहाँ पे आपको मिल जाएगी जीपीयू। अब यहाँ पे क्या कंपेरिजन है इन दोनों प्रोसेसर में, सबसे पहली बात तो यहाँ पे जो फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर जो स्नैपड्रैगन 460 है उसमें आपको बहुत कम देखने को मिल जाती है, और सिर्फ वहाँ पे यही चीज़ का फ़ायदा नहीं है, वहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है आपको पता है जितना कम गैप होता है उतना ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसके अलावा मीडियाटेक के हीलियो जी एटी में यहाँ ये एक बेस्ट जीपीयू वाला smartphone बन सकता है जहाँ पे आप लोग गेमिंग कर सकते हो। मतलब कि अगर मैं इस प्राइस रेंज में बात कर रहा हूँ तो, तो ये गेमिंग के लिए बहुत अच्छा smartphone बन सकता है। लेकिन अगर मैं पूरा का पूरा ओवरऑल परफॉर्मेंस कंपेयर करूँ स्नैपड्रैगन 460 के प्रोसेसर से, तो यहाँ पर आपको एक ही चीज़ निकल के सामने आएगी, वो ये कि यहाँ पर जो परफॉर्मेंस आपको जो देखने को मिल जाएगी दोनों smartphone में, वो आपको कहीं ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाएगी ओप्पो के A53 में, क्योंकि वहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 460 प्रोसेसर मिल रहा है। कहीं ना कहीं ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा वहाँ पे जो है यूटिलाइज किया गया है अपने आप में। तो प्रोसेसर दोनों में अच्छे हैं। एक प्रोसेसर जो है Realme Narzo 10 में जो है ये एक गेमिंग के लिए अच्छा हो सकता है। अगर हम लोग गेमिंग के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा अलग रख दें और बाकी सारी चीज़ों को कंपेयर करें तो यहाँ पे ओप्पो का A53 जो है अपने आप में बहुत अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पे अगर अगर बात करते हैं हम लोग स्लॉट एंड स्कैनर की, तो ओप्पो के A53 में मिलता है आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट, जहाँ पे आप लोग दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड को लगा सकते हो एक साथ एक समय पे, और रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपके बैक बॉडी के जस्ट पीछे। अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ Realme Narzo 10 smartphone के स्लॉट एंड स्कैनर से, तो यहाँ पर भी आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर भी आपको मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर का एक ऑप्शन, तो यहाँ पर भी टाई अप होता है।
अगर गाइस बात किया जाए यहाँ पे बॉडी एंड डिज़ाइन की तो यहाँ पे आपको ओप्पो के A53 smartphone में मिलेगा एक ग्लास्टिक बैक बॉडी डिज़ाइन। तो आप इसको बिल्कुल भी प्लास्टिक बैक बॉडी डिज़ाइन ही समझिए, क्योंकि ये कोई ग्लास बैक वाला डिज़ाइन नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पे जो फिनिशिंग है वो आपको बहुत ज़्यादा ग्लॉसी देखने को मिल जाएगी, तो जिसकी वजह से आप भी थोड़ा सा बहुत कंफ्यूज हो सकते हो कि ये ग्लास्टिक बैक यानी कि एक ग्लास बैक वाला बॉडी डिज़ाइन है या नहीं। लेकिन ऑब्वियसली ग्लास बैक वाला बॉडी डिज़ाइन नहीं है, ये एक प्लास्टिक बैक है। और यहाँ पर आपको जो फिनिशिंग है वो थ्री वेव डिज़ाइनिंग देखने को मिल जाएगी। जो पूरा smartphone का पैकेजिंग है वो मिलेगा आपको ग्लॉसी ग्लास फिनिशिंग का, दो कलर के ऑप्शन के साथ में ये अवेलेबल है, जो कि है व्हाइट एंड ब्लैक के साथ में। अब यहाँ पे मैं कंपेयर करता हूँ अगर realme narzo 10 के बॉडी से, तो यहाँ पर भी आपको प्लास्टिक बैग मिलता है और ये पूरा का पूरा एक पॉलीकार्बोनेट बॉडी है, जहाँ पे आपको जो फिनिशिंग है वो टेक्सचर टाइप देखने को मिल जाएगी और दो कलर के साथ ये अवेलेबल है, जो कि है ग्रीन एंड व्हाइट के साथ में। अब यहाँ पर अगर देखा जाए बेस्ट ग्लॉसी फिनिशिंग आपको किसमें देखने को मिल जाएगी, तो ऑब्वियसली आपको ओप्पो के A53 में, because वहाँ पे आपको ग्लॉसी फिनिशिंग तो है ही है, थ्री वेव डिजाइनिंग भी है, जबकि यहाँ पे realme narzo 10 में एक अच्छा खासा टेक्सचर फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा। शाइनिंग का तो पता नहीं, लेकिन इतना पता है कि ये आपको एक अच्छा सा प्रीमियम smartphone जरूर बन के दे देगा। इसके अलावा अगर मैं कंपेयर करता हूँ प्राइसिंग के मामले में, तो ओप्पो के A53 में आपको दो वेरिएंट्स मिल जाएंगे। Four G B RAM sixty four G B का वेरिएंट मिलेगा आपको तेरह हज़ार रुपये की कीमत में, and six G B RAM one twenty eight G B का अदर वेरिएंट मिलेगा आपको साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये की कीमत में। कंपेयर करता हूँ इसे realme narzo 10 के प्राइसिंग से, तो यहाँ पे आपको एक वेरिएंट देखने को मिल जाएगा four G B RAM one twenty eight G B का वेरिएंट बारह हज़ार रुपये की कीमत में। तो यहाँ पर मैंने दे दिया है A to Z comparison realme narzo 10 and Oppo के A53 smartphone के बीच में। अब चलते हैं कंक्लूजन के पार्ट पे और वहाँ पर देखते हैं कि इन दोनों smartphone में से वाकई में कौन सा विनर है एंड किस बेसिस पे, किस कारण की वजह से, क्योंकि वहाँ पे यहाँ पे ओप्पो के 53 में आपको वन थाउजेंड एक्स्ट्रा रुपीज़ लगाकर जाना पड़ रहा है और यहाँ पे realme narzo 10 में एक हज़ार कम में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे जो स्टोरेज है वो भी realme narzo 10 में थोड़ी बड़ी देखने को मिल जाएगी। तो चलिए फटाफट से सारे डाउट्स को क्लियर किया जाए। तो यहाँ पे मैं स्पीड में फटाफट से कंपेयर कर दूंगा। मैं मैं यहाँ से कंपेयर करूँगा four G B RAM one twenty eight G B के वेरिएंट से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ओप्पो के फिफ्टी थ्री में ये वेरिएंट नहीं है। ओप्पो के फिफ्टी थ्री में आपको मिलेगा base variant four G B RAM sixty four G B के स्टोरेज के साथ में। तो हम लोगों को इसी वेरिएंट से कंपेयर करना है realme narzo 10 को। तो इस हिसाब से oppo a53 हुआ आपका तेरह हज़ार रुपये की कीमत में एंड realme narzo 10 हुआ बारह हज़ार की कीमत में। फटाफट से देखते हैं क्या कॉन्सेप्ट है। जो यहाँ पे जो चीज़ें इक्वल है वो मैं फटाफट से बता देता हूँ। जो बैटरी का कॉन्सेप्ट है वो पूरा का पूरा इक्वल है realme narzo 10 and Oppo के A53 में। जो यहाँ पे जो डिस्प्ले की जो कॉन्सेप्ट है वो भी पूरा का पूरा इक्वल है, लेकिन एक चीज़ में यहाँ पे ओप्पो के A53 में आपको फ़ायदा देखने को मिल जाएगा, वो मिलेगा आपको नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले और एटी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी ज़्यादा है। तो मेरे हिसाब से जो डिस्प्ले है वो मच बेटर है realme realme narzo 10 से ओप्पो के A53 का, क्योंकि वो वहाँ पे आपको एक अच्छा खासा रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। तो ये तो एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं इक्वल होता है क्योंकि सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का डिस्प्ले और क्वालिटी सेम है, लेकिन जो रिफ्रेश रेट है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे एक और चीज़ का जो स्लॉट स्टैंड स्कैनर है वो भी सेम है। तो यहाँ पे आपको रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा और आपको जो है आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अब जो चीज़ें इक्वल नहीं है वो मैं फटाफट से बता देता हूँ। सबसे पहली बात, यहाँ पर पहले एक और चीज़ सिमिलर है वो है पॉलीकार्बोनेट बॉडी, लेकिन मैंने जैसे कि बताया आपको कि यहाँ पे जो ग्लॉसी फिनिशिंग है वो ओप्पो के A53 में देखने को मिल रही है, तो मेरा ओपिनियन भी इसी की तरफ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो realme narzo 10 से बहुत ज़्यादा अच्छा है ओप्पो का A53 में, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से बैलेंस करके परफॉर्मेंस में ये ला सकता है। इसके अलावा जो यहाँ पे कैमरा है यहाँ पे realme narzo 10 का अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे पहली बात सेल्फी कैमरा तो इक्वल है, लेकिन रियर कैमरा realme narzo 10 का अच्छा है, तो इस, इस वजह से जो कैमरा कॉन्सेप्ट है realme narzo 10 के फेवर में जाएगा। बाकी बाकी सारी चीज़ों की हम लोगों ने बात की है अच्छे से, और मेरे हिसाब से क्या लगता है मेरा, मेरे हिसाब से यहाँ पे Realme Narzo 10 and Oppo के A53 में जो मेरी रिकमेंडेशन है आपके लिए होगी यहाँ पे Oppo का A53। दो रीज़न है। सबसे पहला रीज़न यहाँ पे आपके, आपको पता है आज के टाइम पे जितने भी smartphone आ रहे हैं वो कितने ज़्यादा अपने आप में बेहतर हो रहे हैं। और जैसे कि आपको बता दूँ डिस्प्ले के कॉन्सेप्ट में चाहे आप गेमिंग करो या ना करो उससे कोई मैटर नहीं होता, लेकिन सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट सभी smartphone में देखने को मिल चुका है। ऑब्वियसली वो चीज़ अब कॉन्सेप्ट जो धीरे धीरे है खत्म हो चुका है, लेकिन ओप्पो का a53 इस चीज़ को जो है कहीं ज़्यादा अपने आप में इंप्रूव कर रहा है। तो मेरे हिसाब से नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट वाला smartphone एटलीस्ट आज के smartphone में होना ही चाहिए। दूसरी बात, जो प्रोसेसर है वो बहुत ज़्यादा डिसेंट है इस प्राइस के अंदर। इसके अलावा यहाँ जो कैमरा कॉन्सेप्ट है, अगर आप एक सेल्फी लवर हो तो आपको मैटर ही नहीं करता कि रियर कैमरा आपको कितने मेगापिक्सल मिल रहा है, लेकिन जो हमारा पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है वो है कैमरा क्वालिटी के ऊपर। तो इस वजह से Realme Narzo 10 को फेवर इसलिए जा रहा है क्योंकि वहाँ पे आपको फोर्थ कैमराज मिल रहे हैं रियर साइड से, वरना सेल्फी कैमरे की बात करें तो इक्वल है। तो मेरे हिसाब से आपको ओप्पो के a53 की तरफ बने रहना चाहिए। एंड Realme Narzo 10 भी अपने आप में बहुत अच्छा ऑप्शन है, जहाँ पे आपको जो है स्टोरेज बहुत ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे आप लोग जो है कहीं ना कहीं माइक्रो एसडी कार्ड को इंसर्ट नहीं करोगे मेरे ओपिनियन से। तो मेरा ओपिनियन तो ओप्पो के a53 के लिए है। Realme Narzo 10 भी अपने आप में स्मार्ट अच्छा smartphone है। अभी आपको डिसाइड करना है कि आप ओप्पो के a53 की तरफ जा रहे हो या फिर जा रहे हो Realme Narzo 10 की तरफ। किस कारण की वजह से, किस रीजन की वजह से सारी चीज़ें आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो। वीडियो होती खत्म, पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।